चामोर्शी गांव से 2000 बकरियों का झुंड लेकर वैनगंगा नदी घाटी में चरने के लिए ले जाने के बाद नदी के बेसिन में पानी का स्तर अचानक बढ़ गया और पूरी बकरियां नदी के दूसरी तरफ फंस गई। घटना 12 जनवरी को चामोर्शी तहसील के गणपुर में वैनगंगा नदी बेसिन में हुई। सौभाग्य से नाविक नदी के बेसिन में मछली पकड़ रहा था और नाव से सभी बकरियों को सुरक्षित किनारे पर लाने में कामयाब रहा। प्राप्त जानकारी के अनुसार शेर की बंधु कोहपारे उम्र 55 साल, अमोल एकलवार उम्र 24 साल, राकेश कोहपारे उम्र 36 साल और गणपुर के दिलीप चौधरी गांव से करीब 2000 बकरियां लेकर गांव के पास वैनगंगा नदी घाटी में चरने गए थे। हालांकि जिले में पिछले तीन दिनों से हो रही बेमौसम बारिश के कारण सभी सहायक नदियों का जल स्तर बढ़ गया है। वैनगंगा नदी का जल स्तर भी तेजी से बढ़ा, क्योंकि सहायक नदियों का पानी मुख्य वैनगंगा नदी बेसिन में बह गया। बढ़ते पानी को देखकर चारों चरवाहे हैरान रह गए। चरने के लिए ली गई 2000 बकरियां नदी के दूसरी ओर फंस गई। वह सोचने लगा कि बकरियों को कैसे निकाला जाए। इसी बीच नदी बेसिन में नाविकों के मछली पकड़ने का मामला सामने आया। नाविकों ने बकरियों को बाहर निकालने में शेरनी की मदद की। गणपुर के सरपंच संतोष गड्डे, तलाठी संदेश झुलकुंतीवार ने कहा कि सौभाग्य है पूरी 2000 बकरियों को सुरक्षित बचा लिया गया है। उस नाव की हर तरफ तारीफ ही हो रही है। BCN News के लिए चामोर्शी से बबन वडेट्टीवार की रिपोर्ट।